खैरियत पूछो कभी तो कैफियत पूछो, तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है। दिल मेरा देखो न मेरी हैसियत पूछो, तेरे बिन एक दिन जैसे सौ साल है। अंजाम है तय मेरा, होना है तुम्हें मेरा, जितनी भी हो दूरियाँ फिलहाल है। खैरियत पूछो कभी तो कैफियत पूछो, तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. Happy Independence Day. आप सभी को पता है कि आज ही के दिन हम लोगों ने आज़ादी पाई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, और आज वही दिन हमारे लिए, हम भारतीयों के लिए एक सबक बनकर आया है। जैसा कि आपको पता है कि यह जो स्वतंत्रता दिवस, स्वाधीनता दिवस, इंडिपेंडेंस डे जो मनाया जा रहा है वह है चौहत्तरवां, यानी seventy fourth Independence Day is celebrated in our country today. तो हम लोग भी इस खुशियों के माहौल में, उन यादों की संसार में एक बार फिर से अपने बीते हुए दुख भरी ज़िंदगी को थोड़ा सा ताज़ा करें और देखें कि कैसे लोग उन दिनों अंग्रेज़ों के प्रताड़ना था, उत्पीड़न था, उसको सहते हुए कैसे अपना जीवन गुजारते थे। आज हम लोगों के पास सब कुछ है, खाने के लिए भी है, जीने के लिए भी है और अपने मर्जी से कुछ करने के लिए भी है, लेकिन उस समय हम लोगों को अपना पर भी निकालने से पहले सौ बार सोचना पड़ता था। लेकिन ये आज़ादी का मायने सही मायने में वही समझ सकता है जिन्होंने गुलामी की बेरी को कभी पहना होगा या झेला होगा। तो अगर इस तरीके का वीडियो आप चाहते हैं तो आप बने रहे इस चैनल पे, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को दबाएं ऑल पे, और मैं आपके लिए आज स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर एक से बढ़कर एक वीडियो आपके सामने आज रात ही डालूंगा, तो अपलोड हो जाएगी, आप देखेंगे। Thanks for listening. Now we are going to discuss प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट, भाषा विकास के सिद्धांत पार्ट 9 देख रहे हैं। आप सभी को पता है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉगी के तहत या चाइल्ड डेवलपमेंट एंड साइकोलॉजी के तहत बाल, जिसे हम लोग कहते हैं विकास शिक्षण शास्त्र, जो कि CTET में काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं यह चैप्टर भाषा से, तो हम लोग इसका डिस्कशन करते हैं। तो आइए देखते हैं आज भाषा विकास के सिद्धांत। भाषा विकास के सिद्धांत के बारे में सबसे पहले जो बताने वाले थे वो जीन पियाजे। जीन पियाजे कहते हैं कि बच्चा भाषा को जो ग्रहण करता है अहम केंद्र से करता है, मतलब सेल्फ टॉक, बच्चा खुद से ही बातें कर कर भाषा को सीखता है। बच्चे में पहले विचार आता है और फिर भाषा विकास होता है। दूसरा है भाषा विकास के सिद्धांत देने वाले वाइगोत्स्की, लेव वाइगोत्स्की। इनका कहना है कि बच्चा अंतरक्रिया से सीखता है, अंतरक्रिया से सीखता है, यानी जो बच्चे होते हैं वह समाज के साथ रहते हैं, समाज से घुलते मिलते हैं और उनका अनुकरण करते हैं और उसी से सीखते हैं। जिस प्रकार का माहौल मिलता है उसी प्रकार के भाषा को सीखते हैं। लेव वाइगोत्स्की कहते हैं, इनका कहना है कि बच्चे जो होते हैं शुरुआत में विचार और भाषा दोनों अलग-अलग रूप से सीखते हैं, चलते हैं और बाद में चलकर दोनों अंतःक्रिया करते हैं और इस तरीके से भाषा का विकास हो जाता है। वातावरणीय सिद्धांत जो कि स्किनर ने दिया, उन्होंने कहा कि बच्चा भाषा अवलोकन के द्वारा सीखता है। जब सामने वाले बच्चे जो होते हैं या लोग होते हैं वह जिस प्रकार से भाषा का उच्चारण करते हैं, जिस प्रकार से बोलते हैं, उसी प्रकार से बच्चे भी सीखते हैं। नेक्स्ट है जन्मजात सिद्धांत, बहुत ही फेमस है। नॉम चॉम्स्की कहते हैं कि बच्चे में भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, इनेटेबिलिटी होती है, और बच्चे के अंदर एक लैड लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ बच्चे जन्म लेते हैं, भाषा अधिग्रहण यंत्र के साथ, और जिसके माध्यम से बच्चे भाषा सीख जाते हैं। नेक्स्ट है बहुभाषी के बारे में जानती है, तो सिद्धांत था बहुभाषी क्या है, तो आपको पता है कि बहुभाषी हेल्पफुल रिसोर्सेज है, सहायक है या कोई रुकावट नहीं है। आप पता ही होगा कि बच्चे को अगर भाषा सिखाना चाहते हैं तो बहुभाषी संसाधन और संपत्ति है एनसीएफ के द्वारा। जो बहुभाषी होते हैं विभिन्न क्षेत्रों से जो आते हैं, विभिन्न प्रकार के जो बोली होते हैं उसको संसाधन के रूप में लिया जाए और बच्चे आसानी से उसे सीख लेते हैं। तो ये था आज का क्लास भाषा विकास का सिद्धांत। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।
तो आप इस वीडियो को आज स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ही ज़्यादा आप ही लाभान्वित नहीं होंगे, बल्कि इस देश के जो गुलामी से आज़ादी कर बढ़े हैं उसमें हम सभी साक्षर बनेंगे, शिक्षित बनेंगे और इस देश के उत्थान में हम लोग मदद देंगे। तो आइए आज प्रण लेते हैं कि आज से कम से कम पाँच या दस शेयर जरूर करेंगे लोगों, नए लोगों को। और अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत और आज़ादी की खुशियों को मनाइए।